हेलो गाइस, स्वागत है आप सबका मेरे साथ Ruvni Rasoi में। तो चलिए देख लेते हैं आज की रेसिपी। उसके लिए मैंने कढ़ाई को गरम करके उसमें बटर डाल दिया है। बटर की जगह आप घी भी यूज़ कर सकते हैं, ये घर का बना हुआ बटर है तो मैंने बटर ही यूज़ कर लिया। और बटर अच्छे से मेल्ट हो जाएगा तो इसमें थोड़ा सा अदरक और हरी मिर्च मैंने काट के डाल दिया है, बारीक काट के। इनको हल्का सा हम फ्राई कर लेंगे। उसके बाद हम इसमें डाल देंगे थोड़े से कटे हुए ड्राई फ्रूट्स। आप अपनी पसंद के अनुसार कोई ड्राई फ्रूट स्किप भी कर सकते हैं और और भी ऐड कर सकते हैं। इनको हम लो फ्लेम पे हल्का सा फ्राई कर लेंगे, ज़्यादा हमें फ्राई नहीं करना है, नहीं तो ड्राई फ्रूट टेस्ट में कड़वे हो जाते हैं। तो हमें इन्हें हल्का सा फ्राई करना है। वीडियो पसंद आए तो लाइक कर लेना, चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर से कर लेना। और ड्राई फ्रूट हमारे रोस्ट हो गए हैं, उसके बाद मैं ऐड कर दूँगी उबले कटे हुए Aalu. इनको अच्छे से इनके साथ मिक्स कर लेंगे। जी हाँ, मैं बना रही हूँ व्रत के लिए थोड़ा सा कुछ चटपटा, और ये है Aalu की चटपटी सी चाट। ऊपर से हम मसाले ऐड कर देंगे, थोड़ा सा काली मिर्च पाउडर और सेंधा नमक जो कि व्रत में खाया जाता है। जो चीज़ें आप व्रत में नहीं खाते हैं वो हम स्किप भी कर सकते हैं। सिर्फ हम बटर में Aalu डाल के और उन्हें फ्राई करके नमक डाल के भी खा सकते हैं, पर इनसे थोड़ा सा इनका टेस्ट भी और अच्छा हो जाता है और ये हम व्रत में खा भी सकते हैं। तो इनको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ऊपर से मैं डाल रही हूँ धनिया, और इसमें नींबू का रस भी ज़रूरी है, लेकिन मैं ये दही के साथ सर्व करूँगी, इसलिए मैंने इसमें नींबू का रस ऐड नहीं किया है। अगर आप अकेले Aalu की चाट खाते हैं तो इसमें नींबू का रस ज़रूरी है, उससे इसका टेस्ट और भी ज़्यादा अच्छा आता है। मैं इसे दही के साथ सर्व कर रही हूँ।